हेलो।
हेलो अंकल नमस्ते।
नमस्ते।
अंकल हम ना आपकी सोसाइटी से बोल रहे हैं।
अच्छा।
हाँ तो अंकल इसमें हम ना अ, सबसे ना डोनेशन ले रहे हैं चंदा जैसे सोसाइटी के जितने फंक्शन होते हैं ना उसमें सारे जितने बच्चों के बड़ों के सारे होते हैं तो हमने सारे ब्लॉक से चंदा ले रहे हैं। सर आपको फ़ोन किया है अंकल आप अगर टाइम दे देंगे ना तो हम आपके पास आ जाएंगे शाम में।
भाई ये तो बताओ ये चंदा मतलब कैसा होता है इसका इसमें?
सर मैं आपको बताता हूँ अंकल इसमें क्या होता है जैसे सोसाइटी में अब न्यू ईयर भी आ रहा है दिवाली न्यू ईयर जितने फंक्शन होते हैं ना तो हम छोटे छोटे ना अपने ब्लॉक के छोटे छोटे फंक्शन करते रहते हैं। जैसे कभी छोटा सा कुछ वो रख दिया मीट एंड ग्रीट या छोटा बच्चों के लिए प्रोग्राम रख दिए पार्क में सारे बैठ गए तो सर उसके लिए ना क्योंकि टेंट लगता है वो लगता है तो सर सोसाइटी के लिए है। तो सर मैं ये कह रहा था आपके ब्लॉक से ऑलमोस्ट सारे लोगों ने मैं अभी दो दो तीन घर रह गए हैं लेकिन आ, सारे लोगों ने ना दे दिया है। आपके अभी हम ये शर्मा जी जो है ना ए ए वाले इन्होंने भी पर्ची कटा ली है। सर आपसे रिक्वेस्ट है पर्ची कटा लो सर आप भी।
अच्छा कितने की कटाई उन्होंने?
किन्होंने सर? शर्मा जी ने?
ये हाँ जी शर्मा जी ने।
सर वो कॉन्फिडेंशियल है सर वो नहीं बता सकते आपको। आप आप मेरे को बताइए शाम में हम आ जाएं।
अरे बताओ तो सही एक बार मतलब जानकारी को बता दो।
नहीं सर ऐसे बता नहीं सकते वो भी उन्होंने भी कहा था भाई कॉन्फिडेंशियल रखना और अच्छा है ना सर कोई कर रहा है वो बता नहीं रहा तो इसलिए मैं कॉन्फिडेंशियल रखना चाह रहा हूँ सर।
नहीं बताओ तो सही एक बार कितनी कटाई फिर उस हिसाब से हम भी अपनी कटा देंगे।
नहीं सर ये तो आपकी श्रद्धा होती है ना दूसरे का हिसाब क्या देखना है सर आप आप प्लीज बताओ क्योंकि मैं जब शर्मा अंकल के पास गया था उन्होंने पहली बार में ना कहा कि भाई अपनी वाइफ से कहा पैसे लेके आओ पैसे दे दिया और हमने उनको रिसीट दे दी सर।
कितने दिए उन्होंने फिर भी?
सर ऐसे बता नहीं सकता सर मैं।
अरे देखो पैसे चाहिए तो बता दो फिर।
सर सॉरी सर ये तो ठीक नहीं है सर किसी का भी नहीं बताते।
बता अरे बताओ तो सही अगर पैसे चाहिए तो भाई बताओ
नहीं सर आपका आपका भी नहीं बताएंगे सर हम आप जो जो आपकी श्रद्धा हो दे दो सर।
अरे मेरा मेरा बता दियो चलो मेरे को उसका बताओ।
नहीं सर किसी का नहीं बताते सर।
बता रहे नहीं बता रहे हो?
सर मैं नहीं बता पाऊंगा।
क्यों नहीं फिर भैया हमारा भी ना मिले हमारी तरफ से ना उम्मीद रखिए फिर। नहीं।
सर ठीक है आपकी मर्जी है सर।
नहीं समझ में आ रही तेरी एक बार की बता तो सही एक बार।
क्या बताऊं सर?
कितने दिए शर्मा ने?
सर उनसे क्या लेना है आप अपना बताओ ना।
अरे यार तू बता देगा क्या हो जाएगा तेरा एक बार में?
सर मैं बता नहीं सकता सर।
पर्ची मैं दो कटाऊंगा चल बता कितने कितने दिए शर्मा ने?
सर आप फिर सबको बता दोगे।
अरे ना बता रहा यार।
सर पचपन हज़ार रुपये दिए हैं पचपन हज़ार की काटी है।
पचपन पचपन की हटी है?
हाँ जी।
ये देखो जमाना क्या आ गया। मुझसे पच्चीस हजार रुपये छह महीने पहले लिए हैं और आज तक ना दिए ने। यहाँ पे पचपन हजार की रसीदें कटा रहा है।
सर उनको छोड़ो ना आप अपनी बताओ ना।
क्यों छोड़ू उसे भाई? सही बात है तुम्हारे यहाँ पचपन हजार की रसीद कटा रहा पच्चीस हजार देने पे मौत पड़ रही है पे।
तो सर मैं तो इसमें कुछ भी नहीं कर सकता कट, कटवा दो ना आप अपनी।
अबे मैंने कटवा रहा कार्ड तो उसने दिया ना हमारा।
आपसे रिक्वेस्ट है आप दे दो ना कुछ भी कटवा दो।
अबे उससे ले ले मेरे हिस्से के भी उसके पास पड़े के पास हजार रुपए कटवा लियो वहां से भी।
Okay sir thank you sir.
पूरे पचपन दिए
हाँ जी पूरे पचपन नहीं है ठीक है।
हेलो।
हेलो सुभाष जी।
जी सर।
सुभाष जी कैसे हो आप?
जी बढ़िया सर, आप सुनाइए।
मैं बढ़िया। मैं पता नहीं आप पहचाने नहीं पहचाने, मैं आपके घर आया था, हम आपको पता नहीं याद है नहीं, गोपाल जी के साथ आए थे छः सात लोग एक दिन, आपसे कुछ बात बात भी करनी थी।
गोपाल जी के साथ?
आप उसको छोड़ो, पाँच छः लोग आए थे, हम आप भूल रहे हो, मेरे ख्याल से टाइम भी हो गया, एक दो महीना हो गया।
जी
और तो मैं मैं कई दिन से ना आपसे बात करना चाह रहा था मैं सुभाष जी आपसे।
जी जी कहिए सर।
हाँ जी सुभाष जी, आपको याद होगा जब हम, आप कह रहे हैं याद भी नहीं, हम आपके घर आए, बैठे, बात बात की, मेरे ख्याल से हम दस मिनट बैठे थे आपसे, कुछ मोहल्ले को लेकर भी बात करनी थी, कुछ क्लब को लेकर भी, कुछ मेंबर्स को लेकर भी ये बात हो रही थी, ठीक है।
जी जी जी।
आपकी वाइफ भी घर पे थी, तो मुझे अच्छी तरह याद है हम आपसे बात कर रहे थे, आपने हमसे पूछा, एक एक बार पूछा आपने, आप चाय लेंगे, ठीक है, तो हमने बोल दिया नहीं, ठीक है, तो आप पहली बार में मान गए।
जी। जी जी। ओके सर। सर
नहीं, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, आपने पहली बार में ये कह दिया ओके चलो ठीक है।
sir
आप ये नहीं सोच रहे ना कि हम तो तैयार, हम मतलब तैयारी कर रहे थे ना कि भाई अब दोबारा पूछेगा बंदा तो पियेंगे। आपने तो पहली बार, नहीं मेरी बात सुनिए, आपने पहली बार में ना ये कह के कि अच्छा ठीक है, मेरे दिल पे लगी है चोट, मतलब आपकी वाइफ भी वहां सुन रही है, उन्होंने भी देखा है कि बस एक ही बार पूछा, उनको लगा दोबारा, आपने दोबारा तो पूछते ना कम से कम, ये तो इतनी तो तमीज होती है ना।
sir जी जी जी। सर नहीं नहीं सर, तमीज तमीज क्या होती है सर? हमने आपको पूछा कि सर आप चाय लेंगे एंड then आपने जी जी सर।
हाँ तो मैंने मना कर दिया, मैंने मना कर दिया, आपने उसके बाद पूछा ही नहीं फिर।
सर आपने मना कर दिया तो पूछने का बनता ही नहीं है।
अच्छा यार आप एक बात बताओ, आप कहीं पे जाते हो, पहली बार में कोई पूछे, जैसे कोई को, कोई खीर बनी हुई है, खीर खाओगे पहली बार में कह दोगे हाँ खाऊंगा, यही कहोगे ना कि नहीं नहीं रहने दीजिए, आपने कहा होगा ना।
सर ये भी तो ये हम हमने तो पूछा ना सर आपको कि सर चाय लेंगे, आपको नहीं नहीं पीनी थी तो आपने मना कर दिया सर।
अरे यार आप मेरी बात नहीं मान रहे सुभाष जी, इस बात को गलत मत समझिए, मैं तो एक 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 बात बता रहा हूं आपको। अरे बंदा बैठा हुआ है, बंदा ये सोच रहा है कि दोबारा पूछेंगे तो जरूर बोल दूंगा कि हाँ जी थोड़ी थोड़ी ले लेंगे, आधा आधा कप। आपने पहली बार में ये मान लिया, वैसे चीजें मानते नहीं आप।
अरे तो सर सर एक चाय को लेके सर आप दोबारा ये मैं आपको आप तीन बारी पूछ रहा, मैं फर्स्ट बारी में ही बनवा दूंगा, लेकिन आप चाय को लेके ऐसे कर रहे हैं सर।
नहीं,
ये आपने मना कर, हमने पूछा तो आपने मना कर दिया, इसमें नाराज होने की कौन सी बात है सर?
मैं तो बोल ही नहीं रहा, मैं बोल नहीं रहा कि आपने नहीं पूछा, मैं कोई बात झूठ नहीं बोलता हूं। आपने पूछा, मैं बैठा हूं, मुझे याद है, मैं ऐसी झूठ नहीं बोलूंगा। आपने कहा आइए आइए बैठिए और चाय लेंगे, मैंने मना कर दिया इसके, मैंने कहा नहीं नहीं रहने दीजिए सुभाष जी, आप चुप हो गए। मैं इंतजार कर रहा हूं कि आप बोलेंगे ये।
सर एक एक सर सर मेरी बात सुनिए, हमने अपने अपनी तरफ से आपको बोला सर चाय लेंगे, आपने मना कर दिया।
हाँ जी।
सर आपको पीनी थी तो दोबारा मांग लेते, बोल बोल देते भाई।
अरे तो नहीं, अच्छा नहीं लग रहा था जब आप मूड, जब आप चुप ही हो गए, चाय को आगे खींचा ही नहीं आप। आप ये कह सकते थे ना नहीं थोड़ी थोड़ी ले लो, आप कह सकते थे नहीं।
सर ये अच्छा लग रहा है आप, आप, आप ये अच्छा लग रहा है, आप गोपाल जी के साथ आए, चार पांच लोग आए थे और हमने पूछा आपने मना कर दिया।
हाँ
अब इस चाय को लेकर आप स्पेशली आप मेरे को फोन पे आ, आप ऐसे ऐसे बोल रहे हैं सर।
देखिए बात ये नहीं है सुभाष जी, देखिए बात चाय की नहीं है, आप आपका फर्ज बनता था ना, आपने जैसी कहा कि चाय लोगे, मैं आप ये कह सकते थे नहीं थोड़ी सी तो ले लो, ये बोल सकते थे ना आप।
सर सर बोल सकते थे, आपने बोला, आपने मना कर दिया, भाई नहीं पीनी होगी भाई, ऐसे होता है सर।
तो वो पहली बार की बात है ना, आप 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 समझ ही नहीं रहे, वो पहली बार की बात है। दूसरी बार आप ऐसे बोलते थोड़ी थोड़ी ले लो, क्या जाता है। मैं फौरन कह था चलो थोड़ी थोड़ी बोल दो, भाभी जी बना देती। भाभी जी भी वहां सेट होके खड़ी है, उनको भी कोई मतलब नहीं है। पहली बार में वो मान गई।
वो सर क्या भाभी जी सेट हो गए, खड़ी हुई है सर, बात कैसे कर रहे हो आप? आप दोबारा आओ, आप आपको चाय पिला देते हम, आप दोबारा बोल देते भाई आपको चाय पीनी थी तो।
यार आप गलती मानो इस बात को, बंदा मतलब उठ रहा है, पहली बार में आपने चाय लोगे, मैंने मना कर दिया, चुप हो गए यार, ये क्या बात है।
देखिए आप गलती वलती गई तेल लेने, ठीक है सर, आप चाय की हमने पूछा, आपने मना कर दिया सर, इसमें आ, आप स्पेशली कॉल करके मेरे को शर्मिंदा कर रहे हैं, आप मेरे से आर्गुमेंट कर रहे हो, लड़ाई कर रहे हैं आप मेरे से।
हाँ। आप एक काम करना, किसी दिन आप मेरे घर आना, आप मैं आप मेरे घर आना, जब मैं पूछूंगा ना पहली बार मैं चुप हो जाऊंगा। दिल को लगती है कि पहली बार मैं चुप हो गया, दोबारा आ ही नहीं रहा कहने के, थोड़ी थोड़ी ले लो।
ओ जी मैं भी ऐसी बोलूंगा फिर कि आपकी मिसेज है ना उधर खड़ी हुई थी, उन्होंने मेरे को बोला नहीं, दोबारा आपने नहीं बोला, मैं भी ऐसी कॉल करके परेशान करूंगा आपको।
ठीक है ठीक है, आओ आप, आओ आओ, फिर आपके घर ऐसी होती मेहमानदारी।
कमाल है सर, आप कैसी बात कर रहे हो आप?
ठीक है, बात ही नहीं करनी मेरे को।
सर ऐसे मत करो आप, आप आए हमारे घर, आपने चाय के लिए बोला, आपने मना कर दिया सर, बात खत्म होती है। आप कॉल करके स्पेशली आप मेरे को ऐसे बोल रहे हो सर, ये कोई सर ये this is not fair sir.
चलो ठीक है, ठीक है, आप मेरे घर आओ, मोस्ट welcome है। आप, मैं किसी चीज को पूछूंगा, अगर आपने एक बार भी मना कर दिया ना, दोबारा मुंह नहीं खोलूंगा।
नहीं अब मैं क्यों आऊंगा आपके घर? आप मेरे साथ ऐसे ही करोगे बदतमीजी से? आप जान पूछ के मेरे को चाय नहीं बोलोगे आप चाय पीने के लिए?
चलो ठीक है, ठीक है, नहीं मैं गलत बदतमीजी लगी या गलत बात है, लेकिन दोबारा पूछना बनता है। ये हम हम इंडियंस की फितरत होती है, आप समझते नहीं भाई, इंतजार करता है दोबारा मैं बोल देगा आदमी कि हाँ थोड़ी थोड़ी ले लो।
वो जी सर देखो, आप जो चाहते हो ना वो तो कभी नहीं हो सकता। आप सोचते हो मैं चाय पिला दूंगा, मैंने चाय पिलानी नहीं, गोपाल जी के साथ आना ही नहीं आप, ठीक है जी, मैं चाय पिलाऊंगा ही नहीं।
चलो मत पिलाओ जी, मत पिलाओ, मैं खुद पी लूंगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ठीक है।
हाँ जी, आप फोन काट दो जी, और गोपाल जी को भी बोलूंगा मैं, कैसे कैसे लोगों को साथ में लेके आते हो आप।
हेलो।
हेलो कुणाल, तू तो भूल भी जाता है यार।
हाँ कौन?
अब माना मैंने पाँच छः महीने पहले थोड़ी सी मुलाकात हुई थी, दोस्ती भी सी हो गई थी, तूने एक बार मैसेज भी किया था, पता नहीं कितने व्हाट्सएप आते हैं। और बता कहाँ पर है अभी?
मैं तो ऑफिस हूँ, तू कौन है?
अरे यार तू कौन है, तू कौन है साले, एक तो मिलता नहीं है, मिलाता नहीं है। अच्छा सुन, वो मैं बता दूंगा। मेरी भाभी से अभी मुलाकात हुई थी बस पाँच मिनट पहले मॉल में, मधु से। हेलो, हाँ हाँ, तो भाभी से मुलाकात हुई थी, तेरे बारे में भी बात चल रही थी, अच्छा लगा भाभी से मिलके यार।
हाँ हाँ सुन रहा हूँ। अच्छा।
हाँ तो मेरी बात हो रही थी, मैं असल में गया हुआ था मार्केट, तो मैंने देखा, मैंने कहा ये तो मधु भाभी है, तो फिर उनसे बात हुई। अभी तो पता नहीं कौन दूसरी शॉप में चली गई, तो उनसे ऐसी बात चल रही थी, फिर बता रही थी तेरे बारे में बता रही थी और उसके बारे में बता रही थी। अच्छा सुन, तूने जॉब चेंज कर ली है क्या?
नहीं मैं तो अभी भी वहीं हूँ।
भाभी कह रही थी पता नहीं क्यों वो मूड में लग रहे हैं कि शायद जॉब चेंज कर लेगा कुणाल।
नहीं नहीं मैंने कोई जॉब चेंज नहीं करी अभी।
हाँ अच्छा, जॉब चेंज नहीं हुई है। हाँ नहीं पता नहीं क्यों उन्होंने बता। तो फिर वो कहने लगी कि और आप बताइए, मैंने कहा मैं आऊँगा किस दिन, मैंने कहा कुणाल से खुद मुझे नहीं पहचान पाएगा, लेकिन मैं आऊँगा किस दिन, तू लेके आना किस दिन भाभी को घर पे मेरे।
हाँ हाँ लाऊंगा जरूर लाऊंगा।
पक्का पक्का ला भाई। फिर ऐसी बात होने लगी, फिर मेरे को कहने लगी भाभी कहने लगी कि मेरा इरादा है अगले हफ्ते पंद्रह दिन के लिए जाऊंगी मॉम डैड के पास, मतलब अपने घर कानपुर।
बिल्कुल।
तो फिर मैंने कहा मैंने कहा भाभी इतनी दूर कानपुर, फिर जाना फिर आना, फिर अब वैसे भी आजकल मौसम बदल रहा है, तबीयत भी ख़राब चल रही है लोगों की, अवॉइड कर दो। वो कह रही थी नहीं मेरा बड़ा दिन है, बहुत दिन से नहीं गई, मॉम डैड याद भी आ रहे हैं। कुणाल भी मान गया है, मैंने कहा कुणाल तो ऐसे ही मान गया होगा, लेकिन जाना है ना बहुत दूर पड़ता है। फिर कहने लगी कि नहीं यार आप सही कह रहे हो, मैं फिर कैंसिल ही करती हूँ जाना। तो अब मेरे से कह के गई हैं कि आप शायद ना जाऊँ अगले हफ्ते। और बता तू भाई, सब बढ़िया है?
अबे तू तूने उसको मना कर दिया क्या जाने के लिए?
मैंने तो बस ये कहा कि मैंने कहा इतनी दूर मौसम बदल रहा है ना यार, फिर जाना आना पंद्रह दिन के लिए, इस वजह से। फिर वो मान गई, कहने लगी कि ठीक है आ, आ, मेरे ख्याल से मैं कैंसिल कर देती हूँ।
अबे है क्या तू?
तो गुस्सा क्यों कर रहा? अरे यार मैंने तो उनसे ये कहा, मैंने कहा भाभी मौसम बदल रहा है थोड़ा सा, और फिर उन्होंने खुद ही कैंसिल करा। मैं तो, मैं तो एक बार कहा था।
अबे तो तूने बोला क्यों? तेरे पेट में क्या दर्द हो रही थी?
अरे तो तू मुझ पे क्यों चिल्ला रहा है?
अबे तो तुझे क्या मौत आ साले?
मैंने तो सिर्फ ये कहा, मैंने कहा मौसम बदल रहा है।
ऐसी ऐसी कर अपने मौसम की अरे मेरे मूड की ऐसी ऐसी कर दी।
तू बहुत बुरा मान रहा है यार।
तुझे ज़रूरत क्या थी ये बोलने की उसे?
चिल्ला क्यों रहा है? चिल्ला मत,
अबे क्या क्या चिल्ला रहा है? मरवाली साले ने अपनी मेरे को फंसा दिया यहाँ।
चिल्ला मत। मैं स्पीक, तू स्पीकर फोन पे है,
अबे तो मैं क्या करूँ?
तू स्पीकर फोन पे है और मधु यहीं खड़ी है, भाभी यहीं आ गई थी दो मिनट के बाद, सुन रही है।